Hello friends, welcome to exam path. Friends, मैं करुणाकर आप सभी का इस यूट्यूब चैनल पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, इस वीडियो में हम लोग इंडियन Polity के एक बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक को कवर करेंगे जिसका नाम है Samvidhan sabha. अंग्रेजी में इसे Constituent assembly या फिर कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली दोनों कहा जाता है। दोस्तों, यह टॉपिक बहुत ही सदाबहार टॉपिक है, आप लोगों ने देखा ही होगा एग्जाम में बराबर इस टॉपिक से क्वेश्चन आते रहते हैं। तो आइए पहले तो इसके इंपॉर्टेंस को समझने का प्रयास करते हैं। दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हैं, आज हमारा देश बहुत ही सुचारू ढंग से चल रहा है, हमारे शासन प्रशासन बहुत सब ढंग से चल रहे हैं, लेकिन यह बताने की आवश्यकता नहीं है कि सब कुछ सब दिन से ऐसा नहीं था। अब देखते हैं कि 10 मेंबर के फैमिली को भी चलाना कितना मुश्किल होता है और यहाँ हमारा कितना बड़ा देश कितना सिस्टमेटिक वे में रन कर रहा है। यहाँ पे हमारे शासक भी और हम जनता भी एक सीमा के अंदर में रहते हैं और यह सब संभव हो पाया भारतीय संविधान के बदौलत। तो दोस्तों, यहाँ से ये चीज़ समझ में आ जाना चाहिए कि भारतीय संविधान जो है वो संविधान निर्माताओं का हम लोगों के लिए बहुत ही अनमोल उपहार है। तो आइए दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इसमें हम लोग Samvidhan nirman की प्रक्रिया से जुड़े जितने भी प्रमुख घटनाक्रम थे, जितने भी प्रमुख व्यक्ति थे और जो भी इंपॉर्टेंट तिथियां हैं उन सबको पूरे डिटेल में एक एक चीज़ देखेंगे। दोस्तों, ऐसे तो संविधान का निर्माण Cabinet Mission के बाद ही स्टार्ट हो पाया, लेकिन ये सोच हमारी, ये हमारी लालसा, ये हमारी मांग बहुत ही पुरानी है। तो आइए थोड़ा सा इसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड भी हम लोग देख लेते हैं। और इस सोच को उजागर करने वालों में सबसे पहला नाम आता है बाल गंगाधर राव तिलक का। इन्होंने सर्वप्रथम 1885 में ही स्वराज्य शब्द का प्रयोग किया था। पहली बार इन्होंने स्वराज्य की मांग थी, यह कहते हुए कि स्वराज्य हमारा जन्मसिद्ध अधिकार हो और हम इसे लेकर के ही रहेंगे। ये नारा आपको पता होगा। और इस स्वराज्य का मतलब यही होता है कि हमारा खुद का नियम, खुद का कानून, खुद का कायदा रहना चाहिए जो हमारे ऊपर लागू होगा। इसके बाद भी कई बार बातें उठी, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी की बात आई, उन्नीस सौ निन्यानवे का आप अधिनियम देखेंगे। तो इस सब के अलावा जब 1934 का समय आया तो एम एन एम एन एक बहुत ही फेमस कम्युनिस्ट नेता थे। इन्होंने 1934 में भारतीयों के लिए अंग्रेजों का नहीं बल्कि भारतीयों के लिए भारत के अलग Samvidhan sabha की मांग की और वही मांग उनका जो था वो 1935 में आगे चल करके इंडियन नेशनल कांग्रेस जो था, कांग्रेस का ये ऑफिशियल आधिकारिक मांग बन गया। अब धीरे धीरे समय बीतता जाता है, स्थितियां बदलती जाती है, दूसरा विश्व युद्ध स्टार्ट हो जाता है। इसी बीच मौका पाकर के सी राजगोपालाचारी, ये भी बहुत ही फेमस नाम है, सी राजगोपालाचारी, चक्रवर्ती राजागोपालाचारी इनका पूरा नाम है। और इनके बारे में आप लोगों ने सुना होगा कि ये स्वतंत्र भारत के प्रथम गवर्नर जनरल थे। ऐसे ब्रिटिश भारत का अंतिम गवर्नर जनरल था माउंटबेटन, लेकिन ब्रिटिश भारत में भी प्रथम भारतीय गवर्नर जनरल की अगर बात आती है तो उनमें नाम आता है चक्रवर्ती राजगोपालाचारी का ही। तो इन्होंने 15 नवंबर उन्नीस सौ उनचालीस को ऑफिशियली अंग्रेजों के सामने अलग Samvidhan sabha की अपनी मांग रखी। और इसी बीच क्या होता है कि 1940 में जर्मनी का चांसलर हिटलर ब्रिटेन पर अटैक कर देता है। और उस समय जो तत्कालीन गवर्नर थे भारत के, लिनलिथांगो, लॉर्ड लिनलिथांगो, उन्होंने क्या किया कि बिना हम भारतीयों से पूछे हुए कि भारतीयों को भी लड़ाई में विश्व युद्ध में धकेल दिया, यानी ऑफिशियली अनाउंस कर दिया। इससे हम भारतीयों को बहुत धक्का लगा, फिर हमारे तरफ से बहुत विरोध होने लगा। तब क्या किया इन लोगों ने, इन लोगों ने एक अगस्त प्रस्ताव नाम से 8 अगस्त उन्नीस सौ उनचालीस को एक प्रस्ताव दिया कि हम लोग आपको डोमिनियनशिप का दर्जा देंगे इस युद्ध को ख़त्म हो जाने के बाद। तो हम लोगों ने अंग्रेजों की बात मान ली और हमारे सैनिक जो थे वो द्वितीय विश्व युद्ध में भी भाग लिए। तो द्वितीय विश्व युद्ध में क्या रहा है कि द्वितीय विश्व युद्ध में इंग्लैंड जो था बहुत ही कमज़ोर हो गया, बहुत वीक हो गया।
इसी बीच इंग्लैंड के तत्कालीन प्रधानमंत्री विंस्टन चर्चिल ने मार्च 1942 के आसपास एक Crips mission नाम का एक प्रस्ताव भारतीयों के लिए भेजा, जिसमें कि प्रोविंशियल ऑटोनॉमी देने की बात की गई। जबकि जब August offer दिया गया तो उसमें बताया गया था कि आपको डोमिनियनशिप हम लोग देंगे, लेकिन यहाँ पे क्या होगा, फिर से अंग्रेज ने गेम खेल दिया। उसमें भी क्या होगा तो हमारा जो मुस्लिम लीग था वो Crips mission का डायरेक्ट विरोध कर दिया, तो Crips mission वापस इंग्लैंड चला गया। फिर महात्मा गांधी गुस्सा हो गए, वो बोले कि ये हमारा इंटरनल मामला है कि हमारे मुस्लिम लीग और हम लोग कैसे मानेंगे, तुम कौन होते ये डिसाइड करने वाले। और इसके बाद अगस्त 1942 में हमारे देश में स्टार्ट हुआ क्विट इंडिया मूवमेंट, यानी भारत छोड़ो आंदोलन, जिसमें कि महात्मा गांधी ने साफ साफ कह दिया कि अब कुछ नहीं सुनेंगे, अब करो या मरो। और इस आंदोलन के बाद धीरे धीरे अंग्रेजों के लिए भारतीयों के सामने डट पाना बहुत मुश्किल होते चला गया। फिर एक घटना घटी, इंग्लैंड में सरकार चेंज हुई, नए प्रधानमंत्री बने क्लीमेंट एटली, और उन्होंने भारत को धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप करके आज़ाद करने की घोषणा की और साथ ही यहाँ के लिए सेपरेट Samvidhan sabha गठित करने के व्यू से Cabinet Mission नाम का एक मिशन भेजा, जिसमें कि तीन मेंबर थे, पैथिक लॉरेंस, स्टेफोर्ड क्रिप्स और एवी अलेक्जेंडर। और ये जो Cabinet Mission थी ये 24 मार्च 1946 को भारत पहुंची, ये डेट भी आप याद रखें। और इन्होंने अपना प्रस्ताव 16 मई 1946 को कांग्रेस के समक्ष रखा। और इसका नाम Cabinet Mission इसके लिए पड़ा कि ये जो तीनों मेंबर थे ये ब्रिटेन कैबिनेट के मंत्री थे। तो यह जो Cabinet Mission था इसकी बहुत सारी सिफारिशें थी। एक तो जो Samvidhan sabha गठित होगा उसमें जो मेंबर चुन के आएंगे प्रत्येक 10 लाख आदमी पे एक रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए। इसी तरह से भारत के अलग अलग क्लासों के लिए अलग अलग सेपरेट सेपरेट इलेक्टोरेट की बात कही गई, अलग अलग कम्युनिटी के अलग अलग रिप्रेजेंटेशन की बात कही गई। तो फिर इसके सिफारिशों के आधार पर भारत में इलेक्शन हुआ और इलेक्शन के बाद फाइनली 6 दिसंबर 1946 को हमारा Constitutional assembly बन गया। और इसमें कितने मेंबर चुने गए तो तीन सौ नवासी। पहले ही सिफारिश थी कि लगभग 10 लाख लोगों पे एक आदमी चुना जाएगा और उस समय हमारे भारत की जनसंख्या लगभग 40 करोड़ के आसपास थी। तो टोटल मिलाकर के तीन सौ नवासी मेंबर चुने गए। और इस तीन सौ नवासी में उस समय तो आप जानते होंगे कि दो तरह की शासन व्यवस्था थी, एक तो ब्रिटिश भारत था और एक तो थे रजवाड़े। रजवाड़े और ब्रिटिश भारत में अंतर था कि ब्रिटिश भारत पे का जो इलाका था उस पर ब्रिटिश लोग डायरेक्ट शासन करते थे, लेकिन जो देसी रियासतों के रजवाड़े थे जिसे कि प्रिंसली स्टेट भी कहा जाता है, वो लोग शासन तो खुद करते थे लेकिन बहुत बहुत टैक्स वसूल करके ब्रिटिश सरकार को देते थे और इसके एवज में उन्हें शासन करने का अधिकार मिला था। तो कुल जो तीन सौ नवासी मेंबर चुने गए उनमें से दो सौ छियानवे मेंबर तो चुने गए जो ब्रिटिश भारत के थे और तिरानवे मेंबर चुने गए जो कि देसी रियासतों से आए थे। यह एक चीज़ और आप याद रखें कि ये जो इलेक्शन हुआ था तो पहले तो देसी रियासतों में से तो सीधा सीधा मनोनयन के आधार पे एक एक मेंबर अपना वहाँ के जो रजवाड़े थे, राजा थे, वो लोग भेज दिया करते थे। और ये जो दो सौ छियानवे मेंबर्स थे ब्रिटिश भारत से, इन्हें प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन के आधार पे इलेक्ट किया गया था। यानी जो राज्य था तभी वो अपना प्रोपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन हर एक दस लाख पे एक एक आदमी कर करके राज्य सरकार वहाँ से अपना एक प्रतिनिधि केंद्र में भेज दी।
और इस ब्रिटिश भारत को भी अगर ब्रेकअप करके देखा जाए तो इसके भी दो इलाके थे, एक तो जिस पे डायरेक्ट गवर्नर जनरल का शासन होता था, दूसरा एक चीफ कमिश्नरी क्षेत्र आता था। तो वो इलाका जो था जहाँ पे गवर्नर जनरल का डायरेक्ट शासन होता था, वहाँ से टोटल दो सौ बिरानवे मेंबर चुन करके आए और वहीं पे चार मेंबर चुन करके आए चीफ कमिश्नरी क्षेत्र से। चीफ कमिश्नरी क्षेत्र कौन कौन सा था? चार। तो इसको आप एक ट्रिक के माध्यम से याद रखें, A B C D. A का मतलब है अजमेर जो कि राजस्थान में अजमेर मारवाड़, और बी था बलूचिस्तान जो कि अभी वर्तमान में पाकिस्तान में है, सी वहीं पे है कर्नाटक का कुर्ग, और डी है दिल्ली। तो ये चार चीफ कमिश्नरी क्षेत्र थे। कभी कभी एग्जाम में पूछ लेता है, इसका भी नाम आप याद रखेंगे। और यह जो टोटल फिगर है 389, इसमें से कुछ और भी इंपॉर्टेंट बात है, ये आप याद रखेंगे। इस टोटल मेंबर्स में से टोटल 15 महिला मेंबर चुन करके आई थी और वहीं पे 26 मेंबर चुन करके आए थे शेड्यूल ट्राइब से और 33 मेंबर चुन करके आए थे अनुसूचित जाति यानी शेड्यूल कास्ट से। अब अगर टोटल फिगर का पार्टी वाइज ब्रेकअप देखें तो सबसे बड़ी पार्टी थी इंडियन नेशनल कांग्रेस, और कांग्रेस के टोटल 208 सीटें मिली थी और वहीं पे मुस्लिम लीग को टोटल 73 सीटें मिली थी और वहीं पे 15 सीटें जो अलग अलग पार्टी के थे और टोटल 93 तो मैंने पहले ही बताया कि प्रिंसली स्टेट जो थे रजवाड़े वहाँ से आए थे। तो दोस्तों इस सीट वाइज ब्रेकअप को आप याद रखें, कभी कभी एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो कुल मिलाकर के छः दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस के हमारा Constituent assembly गठित हो गया, Samvidhan sabha हमारा गठित हो गया और इसकी पहली मीटिंग हुई 9 दिसंबर 1946 को। तो जो 9 दिसंबर 1946 को पहली मीटिंग हुई Samvidhan sabha की, इसमें से दो पार्टी जो थे वो बाहर रहे। एक तो 93 रजवाड़े जो चुन करके आए थे वे अपने आप को बाहर रखे क्योंकि ये लोग डिसाइड नहीं कर पाए थे तभी तक कि हम भारत के साथ रहे या फिर अलग रहें। और जो मुस्लिम लीग के टोटल 73 मेंबर्स थे वो भी अपने आप को बाहर रखे इस मीटिंग से और इस मीटिंग का बाइकाट किया। इन लोग अपने सेपरेट कंट्री के डिमांड पे टिक गए थे। तो इस तरह से जो पहली मीटिंग हुई थी Samvidhan sabha की, इसमें मात्र 211 मेंबर ही अपीयर होती है। ये फिगर आप याद रखेंगे, कभी कभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है। और पहली मीटिंग से एक चीज़ और आप याद रखें कि इंपॉर्टेंट नाम है सच्चिदानंद सिन्हा। इन्हें अस्थायी रूप से अध्यक्ष चुन लिया गया। जैसे आजकल लोकसभा में देखते हैं प्रोटेम स्पीकर चुना जाता है, उसी तरह से उन्हें वो सबसे बुजुर्ग आदमी थे, इसके लिए उन्हें अस्थायी अध्यक्ष चुन लिया गया था। यहाँ पे आपको बार बार कंफ्यूज करेगा क्योंकि जब ग्यारह दिसंबर को दूसरी मीटिंग हुई थी Samvidhan sabha की, उसमें डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को अस्थायी रूप से अध्यक्ष चुन लिया गया। तो यहाँ पे कभी-कभी आपको पूछ दिया जाएगा कि प्रथम स्पीकर कौन थे, तो आपको अगर अस्थायी स्पीकर पूछा जाएगा तो आप आंसर करेंगे सच्चिदानंद सिन्हा, और अगर अस्थायी अध्यक्ष पूछा जाएगा प्रथम अस्थायी अध्यक्ष, तो वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और इसके बाद तेरह दिसंबर को एक मीटिंग होती है जिसमें कि पंडित जवाहरलाल नेहरू उद्देश्य प्रस्ताव Samvidhan sabha के सामने रखते हैं। उद्देश्य प्रस्ताव में यही सब बात था कि हमारा संविधान किस तरह का होना चाहिए, किस तरह के प्रोविजंस इसमें किए जाने चाहिए, किस तरह से लोगों के जीवन को और उन्नत बनाने के लिए इसमें प्रावधान किए जा सके। और बाद में यह जो उद्देश्य प्रस्ताव था यही हमारे प्रस्तावना का अंग भी बना। यहाँ पे ध्यान दें कि दो दो दिन का अंतर है तो याद करना आसान होगा। नौ दिसंबर को पहले मीटिंग, ग्यारह दिसंबर को राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष चुना गया और तेरह दिसंबर को उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया। अब क्या होता है कि भीमराव अंबेडकर एक बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है संविधान के निर्माण के दुनिया में, और ये जिनका पूरा नाम है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर। ये मध्य प्रदेश का महू में जन्मे एक दलित नेता थे। इन्होंने कहा कि हम उद्देश्य प्रस्ताव को तब तक पारित नहीं करेंगे जब तक कि मुस्लिम लीग और देसी रजवाड़े अपना पक्ष क्लियर नहीं करते हैं। फिर फाइनली कुछ देसी रजवाड़े हमारे Samvidhan sabha में सम्मिलित हो जाते हैं और कुछ जो मुस्लिम लीग है वो अपने आप को अलग थलग ही रखते हैं। और फाइनली 22 जनवरी उन्नीस सौ सैंतालीस को जो उद्देश्य प्रस्ताव था उसे एक्सेप्ट कर लिया जाता है। तो दोस्तों यहाँ बी आर अंबेडकर की बात आई, इनके बारे में कुछ और भी बता दूँ क्योंकि ये किताब में आपको जल्दी मिलेगा नहीं, आप अगर विकीपीडिया वगैरह पे देखेंगे तो आपको मिल जाएगा। बी आर अंबेडकर पहली बार जो चुनाव लड़े थे वो लड़े थे मुंबई से, लेकिन वो बॉम्बे में हार गए थे चुनाव। फिर उन्होंने पूर्वी बंगाल, जो अभी पश्चिम बंगाल है उसी का पूर्वी पार्ट जो कि वर्तमान समय बांग्लादेश है, वहाँ से भी इन्होंने चुनाव लड़ा तो वहाँ से वे जीते और वहीं से जीत करके वो Samvidhan sabha पहुंचे। परंतु जब देश का बंटवारा हो गया उसके बाद वो एरिया भी पाकिस्तान में चला गया और इस तरह से उनका मेंबरशिप रद्द हो गया। फिर एक बहुत ही फेमस नाम है बी एन राव, बेनेगल नरसिम्हन राव इसका उनका पूरा नाम है। ये बहुत ही बुद्धिजीवी व्यक्ति थे और इंडियन सिविल सर्विसेज में थे। इनका नाम इसके लिए भी इंपॉर्टेंट है कि ये इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस जो है उसमें भी एक जज के रूप में काम किया, जिसमें कि दुनिया भर के पंद्रह जज ही मात्र रहते, उसमें भी हमारे भारत से वो जज रहे थे। तो इन्होंने सुझाव दिया कि अंबेडकर को कैसे भी Samvidhan sabha में रखा जाए क्योंकि इनका बहुत अहम रोल होने वाला है। तो इन्हीं के सुझाव से डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद ने बॉम्बे के प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री बीजी खेर थे तभी प्रधानमंत्री वहाँ पे पहले क्या होता था कि स्टेट का जो प्रधान होता था उसे प्रधानमंत्री कहा जाता था। तो बॉम्बे के प्रधानमंत्री थे बीजी खेर, उनसे सिफारिश किया कि बॉम्बे से एक सीट उन्हें दिया जाए। तो फिर बीजी खेर ने एम आर जयकर जो कि बॉम्बे से चुनाव जीत करके आए थे उनका इस्तीफा लेते हैं और फिर उनके जगह पे बी आर अंबेडकर को रिप्रेजेंटेटिव बना करके भेजा जाता है। अब दोस्तों संविधान का निर्माण कार्य शुरू होता है और अलग-अलग विषयों पर चर्चा करने के लिए अलग-अलग कमेटियां बनाई जाती हैं। बहुत सारे बहस होते हैं, बहुत सारे डिबेट होते हैं, अलग-अलग देशों के संविधान को रेफरेंस लिया जाता है और जो प्रोविजंस हमारे भारत के हिसाब से, स्थिति परिस्थिति के हिसाब से उचित समझा जाता है वो हमारे देश में संविधान के रूप के अंग के रूप में उसे ले लिया जाता है। तो समितियां तो ऐसे बहुत सारी बनी, टोटल सिक्सटीन कमिटीज़ बने थे, सोलह कमेटियां, लेकिन जो इंपॉर्टेंट है उन्हें याद रखना जरूरी है क्योंकि बाकी बातें एग्जाम में उतना पूछा नहीं जाता। तो आइए इंपॉर्टेंट को मैं बता देता हूँ। एक समिति थी सबसे इंपॉर्टेंट प्रारूप समिति, तो इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। कभी-कभी पूछा जाता है Samvidhan sabha के अध्यक्ष कौन थे, तो लोग गलती से आंसर कर देते हैं भीमराव अंबेडकर, जबकि वो कौन है, तो वो थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। और प्रारूप समिति जो उसमें एक कमेटी बनी थी उसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। इसी तरह से संघ शक्ति कमेटी बनी थी जिसके अध्यक्ष थे पंडित जवाहरलाल नेहरू, जो कि बाद में चल के भारत के प्रथम प्रधानमंत्री भी बनते हैं। और तीसरा संचालन समिति, तो संचालन समिति का अध्यक्ष रहते हैं डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। Samvidhan sabha का जो संचालन समिति था उसी का अध्यक्ष रहते हैं राजेंद्र प्रसाद। और एक है संघ संविधान समिति, उसके अध्यक्ष फिर से रहते हैं पंडित जवाहरलाल नेहरू। और इसी तरह की एक कमेटी है प्रांतीय संविधान समिति, जिसके अध्यक्ष रहते हैं सरदार वल्लभ भाई पटेल, जो कि पहले गृह मंत्री भी बनते हैं। और नेशनल इंटीग्रेशन का श्रेय भी इन्हीं को जाता है, सरदार वल्लभ भाई पटेल को। और लास्ट है एक झंडा समिति, झंडा समिति के अध्यक्ष जे बी कृपलानी। तो ये सब इंपॉर्टेंट कमेटियां हैं, ये सब बराबर एग्जाम में आते रहते हैं और इनके अध्यक्ष के नाम भी पूछे जाते हैं, तो ये आप इसे ध्यान से याद कर लें।
अब सारी समितियां बन गई, सभी अपने अपने काम में लग गए और उसमें सबसे इंपॉर्टेंट हो जाता है प्रारूप समिति। इसे अंग्रेजी में कहता है drafting committee, या कहीं कहीं आप देखेंगे हिंदी में लिखता है पांडुलिपि समिति या फिर मसौदा समिति। ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इसमें टोटल सात मेंबर थे। इसका गठन हुआ था उनतीस अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को और इसके अध्यक्ष थे डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो अब drafting committee का काम था कि जो भी प्रोविजंस बहस के बाद एक्सेप्ट कर लिए जाते थे उसे कैसे संविधान में जगह दिया जाए और किस तरह से, एक तरह से आप कहिए कि प्रूफ रीडिंग भी करना उनका काम था और संविधान में कैसे अरेंज किया जाए कि कभी फ्यूचर में किसी तरह का दिक्कत ना हो अध्ययन में। तो इस तरह से ये कमेटियाँ काम करती है। और टोटल दो वर्ष ग्यारह माह अट्ठारह दिन में हमारा संविधान फाइनली लिख करके तैयार हो जाता है, जिस पे टोटल लागत लगता है चौंसठ लाख रुपए का, मिलियन में सिक्स पॉइंट फोर मिलियन का। और इस तरह से फाइनली छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनचास को हमारा संविधान बन करके तैयार हो जाता है। और इसी के लिए आज भी छब्बीस नवंबर को संविधान दिवस मनाया जाता है। पहले तो इसे विधि दिवस के रूप में मनाया जाता था, लेकिन बाद में इसे संविधान दिवस के रूप में मनाया जाने लगा। यहाँ पे एक चीज़ और आप याद रखेंगे, कभी-कभी नंबर भी पूछ लेता है कि छब्बीस नवंबर को जिस दिन हमारा संविधान बन करके तैयार हुआ उसी दिन हमारे संविधान में टोटल सोलह आर्टिकल उसी दिन से उसी दिन एग्जीक्यूट हो गए थे, उसी दिन लागू हो गए थे। ऐसे टोटल पंद्रह आर्टिकल है, लेकिन एक आर्टिकल जो कि खुद बताता है कि कौन-कौन आर्टिकल लागू होंगे, यानी थ्री नाइन्टी फोर, वो भी हमारा उसी दिन लागू हो गया था। तो यानी कुल मिलाकर के सोलह आर्टिकल जो थे संविधान के वो उसी दिन लागू हो गए थे और बाकी बचे आर्टिकल छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू किया गया था। और इसी बीच छब्बीस जनवरी से पहले चौबीस जनवरी को एक मीटिंग होती है जिसमें कि samvidhan sabha के सभी सदस्य संविधान पर अपना हस्ताक्षर करते हैं, जिसमें टोटल दो सौ चौरासी मेंबर हस्ताक्षर करते हैं। हालांकि उस समय प्रेजेंटेशन रहता है दो सौ निन्यानवे लोगों का, लेकिन हस्ताक्षर सिर्फ दो सौ चौरासी लोग करते हैं। कभी-कभी ये फिगर भी पूछ लिया जाता था, आप याद रखेंगे। और एक बात और आती है कि samvidhan sabha की टोटल कितनी मीटिंग्स हुई, तो टोटल बारह मीटिंग हुई। ग्यारह मीटिंग तो Samvidhan nirman प्रक्रिया के लिए और एक मीटिंग चौबीस, चौबीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को जो कि संविधान पर हस्ताक्षर के लिए हुआ था। तो ये भी आप याद रखेंगे, टोटल बारह मीटिंग्स हुए थे। इसके अलावा दो नाम इंपॉर्टेंट है, नंदलाल बोस और प्रेम बिहारी नारायण रायजादा का। इनका काम था संविधान को लिखने का। संविधान में सारा प्रोविजंस तो ले लिया गया, सारे डिबेट डिस्कशन हो गए और जिसे एक्सेप्ट किया गया उसे अब लिखने की बारी थी। तो इन दोनों ने संविधान को लिखा। इन लोगों का भी नाम कभी कभी पूछा जाता है, नंदलाल बोस और प्रेम बिहारी नारायण रायजादा। और इनमें भी प्रेम बिहारी नारायण रायजादा का नाम बहुत ही इंपॉर्टेंट है, क्योंकि जब इनसे पूछा गया था कि आप कितना रोज लेंगे, जो कितना फी लेंगे लिखने का रिन्यूमरेशन इनसे पूछा गया, तो ये बोले भारतीय नागरिक होने के नाते हमारा ये कर्तव्य, हम कोई फी नहीं लेंगे, बशर्ते कि हर एक संविधान के हर एक पेज पे हमारा नाम होना चाहिए और संविधान के लास्ट पेज पे मेरा नाम और मेरे दादाजी का नाम होना चाहिए। तो दोस्तों ये दो इंपॉर्टेंट नाम हुए और एक नाम पहले ही मैंने बताया बी एन राव का, जो कि भारतीय सिविल सेवा के अधिकारी थे और इन्होंने भी निःशुल्क सेवाएं दी थी। एक तो ये samvidhan sabha के मेंबर नहीं थे, फिर भी Samvidhan nirman में बहुत बड़ी भूमिका निभाई। इनफैक्ट ड्राफ्टिंग टोटल इन्होंने ही किया था। तो इस तरह से हमारा संविधान बन करके तैयार होगा। और संविधान के मूल रूप में क्या स्थिति थी वो हम लोग देख लेते हैं। तो सबसे पहले तो संविधान लागू कब हुआ, तो छब्बीस जनवरी उन्नीस सौ पचास को लागू हो गया, जिसे कि आज भी हम लोग गणतंत्र दिवस के रूप में मनाते हैं। और जो मूल संविधान बनकर के तैयार हुआ उसमें टोटल बाईस भाग थे।
अभी आप देखें तो काउंटिंग में तो बाईस ही है, लेकिन अगर एबीसी जोड़ दे, दे अगर सब पार्ट्स को तो टोटल 25 भाग है। और इसी तरह से मूल संविधान में टोटल अनुच्छेद थे तीन सौ पंचानवे, अभी वर्तमान समय देखें तो इसकी संख्या लगभग 480 के भी ज़्यादा हो गई है। और अनुसूची मूल संविधान में थी टोटल आठ, लेकिन उसके बाद अभी वर्तमान समय में बारह अनुसूची है हमारे भारतीय संविधान में। साथ ही एक चीज़ और आप याद रखेंगे, जो भारतीय संविधान मूल रूप में लिखी गई थी उसकी भाषा क्या थी, तो उसकी भाषा थी अंग्रेजी। दोस्तों फाइनली मैं एक बात और बता दूं कि जो हमारा Samvidhan sabha था वो जब तक पहली लोकसभा का इलेक्शन नहीं हुआ था तब तक संसद के रूप में भी कार्य किया था। इसका आप एक उदाहरण यहाँ से देख सकते हैं कि जो आठवीं अनुसूची के बाद नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी वो उन्नीस सौ इक्यावन में जोड़ दी गई थी, जबकि हमारा फर्स्ट इलेक्शन हुआ था लोकसभा का कब, उन्नीस सौ बावन में। तो इस तरह से संविधान में जो संशोधन का प्रोविजन तो ऑलरेडी लिया गया था तीन सौ अड़सठ अनुच्छेद में, लेकिन जब संविधान संशोधन फिर किया कैसे गया तो इसका मतलब उस समय भी संसद था, और वो संसद जो था वो इंटरिम हमारा Samvidhan sabha ही संसद के रूप में कार्य करता था, जिसके अध्यक्ष थे पहले बार जीवी मावलंकर। तो ये गणेश वासुदेव मावलंकर, ये चीज़ आप याद रखेंगे। साथ ही इसका एक और प्रमाण देख लीजिए कि हमारे ये जो राष्ट्रपति थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, उन्हें उन्नीस सौ पचास में राष्ट्रपति चुन लिया गया, जबकि प्रोविजन ऑलरेडी संविधान में हो चुका था कि राष्ट्रपति का चुनाव कैसे होगा। तो फिर राष्ट्रपति चुने कैसे गए, तो राष्ट्रपति चुनाव हुआ, इसका मतलब कहीं ना कहीं संसद था। तो दोस्तों मैं समझता हूँ सारी बातें क्लियर हो गई होंगी। नेक्स्ट वीडियो हम लोग इस टॉपिक से जुड़े सारे ऑब्जेक्टिव्स को डील कर लेंगे ताकि ये सारी चीज़ें और अच्छे से आपको याद हो जाए। दोस्तों अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, अगर कोई कंफ्यूजन आएगा तो हमें कमेंट बॉक्स में लिखें। तो इस वीडियो में फिलहाल इतना ही, नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ मुलाकात होगी। वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक देखने के लिए धन्यवाद।